हेलो एवरीवन, आज डेट है सेकेंड ऑफ दिसंबर 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम the Hindu की इंपॉर्टेंट news को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है, आप Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हर exam means UPSC, state PCS and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि काराकोरम रेंज को आपको मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था साकुराजिमा वोल्केनो को लेकर के, तो साकुराजिमा वोल्केनो जापान कंट्री के क्यूशू आइलैंड पर लोकेटेड है। इस वोल्केनो में इरप्शन की अगर हम बात करें तो एट सेंचुरी से ही यहाँ पर इरप्शन देखने को मिल रहा है, लेकिन लार्जेस्ट इरप्शन जो है वो 1471 से 1476 के बीच में देखने को मिला और 1914 में देखने को मिला। प्रेजेंट टाइम में भी टाइम टू टाइम यहाँ पर एस का डिपोजिशन देखने को मिलता है, जिसकी वजह से लगता है कि कभी भी यहाँ पर इरप्शन जो है वो देखने को मिल सकता है। इसीलिए ये जो वोल्केनो है साकुराजिमा वोल्केनो, इसको वेरी डेंजरस वोल्केनो में माना जाता है। साथ ही साथ में जापान में जितनी भी एक्टिव वोल्केनोज हैं उनमें से एक है साकुराजिमा वोल्केनो। तो ये बेसिक फैक्ट्स हैं साकुराजिमा वोल्केनो को लेकर के। इसकी जो लोकेशन है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, जो आपको ध्यान में रखना है। The Hindu को डिस्कस करने से पहले हम Mentorship प्रोग्राम के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। वो एस्पायरेंट जो 2023 में यूपीएससी का एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए प्रोग्राम जो है काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है। इस प्रोग्राम में हम प्रीलिम्स जो है उसके ऊपर फोकस करेंगे। प्रीलिम्स का सिलेबस, चाहे वो स्टैटिक पार्ट हो चाहे वो करंट अफेयर पार्ट हो, वो इसमें कवर करवाया जाएगा। टेन टू फिफ्टीन स्टूडेंट्स के अलग अलग बैच इसमें बनाए जाते हैं। हर बैच को मेंटोर अलॉट किया जाता है। मेंटोर जो है वो आपको डेली बेसिस पर टारगेट देंगे, उस टारगेट को आपको कंप्लीट करना है, फिर उस टारगेट के अकॉर्डिंग आपकी एमसीक्यू क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करवाई जाएगी। करंट अफेयर पार्ट की अगर हम बात करें तो लास्ट 1.5 ईयर का करंट अफेयर यहाँ पर कवर करवाया जाएगा। स्टैटिक पार्ट में जो भी आपके इंपॉर्टेंट बुक्स हैं वो सभी यहाँ पर कवर करवाई जाएंगी और 3000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चंस की यहाँ पर आपको प्रैक्टिस करवाई जाएगी। तो अगर आपको लगता है कि ये प्रोग्राम आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा प्रीलिम्स की प्रिपरेशन में, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट पर जाकर के Mentorship जो पार्ट है वहाँ जाकर के इसका जो प्रोसीजर है वो अवेलेबल है, वहाँ जाकर के आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसके जो चार्जेस है वो 599 पर month इसके चार्जेस रहने वाले हैं। The Hindu को अगर हम डिस्कस करें तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट news है the Hindu के फ्रंट पेज पर, और यहाँ पर जी ट्वेंटी ग्रुप की जो प्रेसिडेंसी इंडिया को मिली है उसके बारे में यहाँ पर बताया हुआ है कि जो हमारा रेड फोर्ट है वहाँ पर जी ट्वेंटी का लोगो जो है वो दिखाया गया। साथ ही साथ में अगर हम बात करें, कल भी हमने डिस्कस किया था कि हमारे इंडिया की बहुत सारे इंपॉर्टेंट मॉन्यूमेंट जो हैं उनको इल्यूमिनेट किया जा रहा है जी ट्वेंटी ग्रुप की इस प्रेसिडेंसी के टाइम में।
ओके, यहाँ पर नेक्स्ट जो पेज है वहाँ पर भी हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं उन्होंने इसके बारे में जी ट्वेंटी ग्रुप की जो वन ईयर के लिए प्रेसिडेंसी रहेगी इंडिया के पास में, उसके बारे में उन्होंने इंपॉर्टेंट बात कही है कि नेक्स्ट ईयर मीन्स 2023 में सितंबर में मीटिंग होएगी जी ट्वेंटी ग्रुप की। इसके अलावा लगभग 200 मीटिंग जो हैं वो अदर अदर लेवल पर, मिनिस्टर लेवल पर, डिप्लोमेट लेवल पर या अदर अदर जैसे वन मिनिस्ट्री के बेसिस पर, जैसे कि ट्रेड बेसिस पर या फिर कॉमर्स बेसिस पर या फिर अगर हम बात करें एक्सटर्नल अफेयर्स बेसिस पर, इन सभी बेसिस पर टाइम टू टाइम जो है वो बहुत सारी मीटिंग जो है वो कंडक्ट करवाई जाएंगी और इंडिया के अलग-अलग एरिया को इसके लिए चूज किया जाएगा। इंडिया ने यहाँ पर फोकस किया है कि जो भी प्रेजेंट टाइम में इश्यूज हैं उन सभी को यहाँ पर रेगुलेट करने के लिए इंडिया जो है वो अपना विजन रखेगा और एक तरीके से जो डेवलपिंग जो कंट्रीज़ है उनके ऊपर फोकस करते हुए जो टारगेट है उनको अचीव करने की कोशिश की जाएगी। तो जी ट्वेंटी ग्रुप जो है उसका मैप आपको ध्यान में होना चाहिए कि कौन-कौन से कंट्री जो हैं वो इसमें आते हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें तो देखो इंडिया जो है वो इसमें शामिल है, ये आपको ध्यान में रखना है। और यहाँ पर चाइना है, यूएसए है, ये यूरोपियन यूनियन जो है 19 कंट्रीज़ हैं इसमें और वन यूरोपियन यूनियन जो है, जापान, ऑस्ट्रेलिया, तो मेजर मेजर जो कंट्रीज़ हैं वो आपको ध्यान में होना चाहिए। अभी जो है 2022 की जो मीटिंग है वो इंडोनेशिया के बाली में कंडक्ट करवाई गई और जो नेक्स्ट है मतलब 2023 में इसकी जो प्रेसिडेंसी है वो ब्राज़ील को मिलेगी। ओके, तो एक तो साउथ साउथ कॉपरेशन, साथ ही साथ में अगर हम बात करें तो डेवलपिंग कंट्री जो है उसका रिप्रेजेंटेशन देखने को मिल रहा है। तो इसीलिए बोला जा रहा है कि प्रेजेंट टाइम में जो ट्रोइका है, ट्रोइका मतलब जो अभी पहले जो प्रेसिडेंट थे अभी प्रेजेंट है वो नेक्स्ट जो होंगे, इन तीनों को मिलाकर के ट्रोइका बोला जाता है। तो तीनों जो है वो डेवलपिंग कंट्रीज़ को रिप्रेजेंट करेंगे। तो यहाँ पर मेन पॉइंट, मेन ऑब्जेक्टिव ये रखा जा रहा है कि डेवलपिंग कंट्रीज़ के अकॉर्डिंग जो विजन है, जो ऑब्जेक्टिव है वो यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा डिसाइड किए जाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा उनके ऊपर डिस्कस किया जा सकता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, या देखिए, देखो अफगानिस्तान के जो फॉर्मर सिक्योरिटी चीफ हैं उन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट बात बोली है कि टेररिज्म जो ग्रुप है जिनको पाकिस्तान के, पाकिस्तान में जिनके बेसिस देखने को मिलते हैं, फाउंडेशन देखने को मिलते हैं, वो धीरे-धीरे अफगानिस्तान की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। तो यहाँ पर फॉर्मर सिक्योरिटी चीफ ने ये इंपॉर्टेंट बात बोली कि तालिबान जो है, आप सभी को पता है कि अफगानिस्तान के ऊपर तालिबान ने टेक ओवर कर लिया 2021 अगस्त में। उसके बाद में बेसिक प्रॉब्लम ये देखने को मिली कि तालिबान जो है वो कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन जो है वो वो अप्लाई करेगा जो इंटरनेशनल लेवल पर अप्लाई है, जैसे कि वीमेन की सेफ्टी को लेकर के, चाइल्ड की सेफ्टी को लेकर के, साथ ही साथ में एजुकेशन को लेकर के भी काम करेगा। लेकिन तालिबान जो है उन रूल्स एंड रेगुलेशन के ऊपर अपना जो एक एग्रीमेंट है या अपनी जो बात है वो नहीं रख पाया, जिसकी वजह से बहुत सारी जो भी उनकी फंडिंग है वो सब सीज की गई है। इसकी वजह से तालिबान को गवर्नमेंट चलाने के लिए काफ़ी ज़्यादा इशू देखने को मिल रहे हैं और वहाँ पर जो पॉपुलेशन है वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट भी हो रही है। ओके, और टाइम टू टाइम हम डिस्कस भी करते हैं कि अफगानिस्तान में जो 1996 से 2001 तक तो तालिबान का जो रेजिम था, सेम वो ही पॉइंट जो है वो यहाँ पर रिपीट हो रहे हैं। जैसे कि एजुकेशन की अगर हम बात करें, विमेन की बात करें, तो उनका जॉब पार्टिसिपेशन डिक्रीज हो गया है, एजुकेशन में स्कूल कॉलेज जाना जो है वो बंद हो रहा है। तो ये सारे बेसिक रीजन है जिसकी वजह से ही तालिबान को हटा करके जब नाइन इलेवन अटैक हुआ उसके बाद में तालिबान को रिमूव किया गया और वहाँ पर जो है वो यूएस जो है यूएस ने सपोर्ट किया, अपनी आर्मी को वहाँ पर एस्टेब्लिश किया और वहाँ पर जो टेररिज्म है उसको ख़त्म करने की कोशिश की। हालांकि जो टेररिज्म एक्टिविटीज़ है वो वहाँ पर ख़त्म नहीं हो सकी और तालिबान ने दोबारा से वहाँ पर टुक ओवर कर लिया है। लेकिन कुछ पॉइंट्स के ऊपर अगर तालिबान एग्री होता है तो ये जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व किया जा सकता है। तो यहाँ पर फॉर्मर सिक्योरिटी चीफ ने बोला है कि तालिबान जो है वो अपने बेनिफिट के लिए जो भी टेररिस्ट हैं, जो भी टेररिस्ट ग्रुप हैं, उन सभी को यहाँ पर शिफ्ट किया जा रहा है अपने बेनिफिट के लिए। तो यहाँ पर इंडिया के पर्सपेक्टिव से ये बात है कि इंडिया को अपने बेनिफिट के लिए अपने जो भी इंटरेस्ट है उन सभी को सेव करने की ज़रूरत है, जो भी इस तरीके की टेररिज्म एक्टिविटीज़ हैं उनको रोकने की ज़रूरत है। वैसे इंडिया हर लेवल पर, चाहे कोई भी ग्रुप हो, चाहे किसी भी लेवल की मीटिंग हो, उसमें टेररिज्म को इंडिया टारगेट करते हुए अपना मेन फोकस कर रहा है। और अभी 26/11 की जो एनिवर्सरी देखने को मिली उस टाइम में इंडिया ने स्पेसिफिक फोकस किया, अलग अलग कंट्रीज़ के जो डिप्लोमेट्स हैं उन सभी को यहाँ पर इन्वाइट किया और 26/11 का जो मैस्कर था, जो इशू था, उसको शो करने की कोशिश की कि टेररिज्म जो है उसकी कोई जबान नहीं होती है, वो किसी भी तरीके से किसी भी कंट्री को इफेक्ट कर सकता है। ओके, तो ये जो फॉर्मर सिक्योरिटी चीफ है ये two former president Ashraf Ghani, Hamid Karzai and Ashraf Ghani के टाइम में ये वहाँ के नेशनल डिफेंस सेक्रेटरीट थे। Okay, director, director of the national defence secretariat उन्होंने सर्व किया था अफगानिस्तान में। तो यहाँ पर ये बात रखी जा रही है कि टेररिज्म एक्टिविटीज़ टाइम के साथ में इंक्रीज हो सकती है क्योंकि तालिबान अपने रूल्स एंड रेगुलेशन को और जो भी फंडिंग जो है वो सीज है अफगानिस्तान की, उसको गेन करने के लिए एक तरीके से टेररिज्म एक्टिविटीज़ का साथ ले सकता है। तो इसके लिए हर कंट्री को अपने लेवल पर फोकस करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है, गुजरात में फर्स्ट फेज का जो वोटिंग है वो कंप्लीट हुआ। 62% तक जो वोटर टर्नआउट है वो यहाँ पर देखने को मिला, रिकॉर्ड वोटिंग देखने को मिली है। तो देखो जब भी रिकॉर्ड वोटिंग होती है मतलब लोगों में अवेयरनेस है, लोगों में अपने वोटिंग राइट्स के बारे में पता है, लोगों को जो डेमोक्रेसी है उसमें उनका इन्वॉल्वमेंट जो है वो बढ़ रहा है, उनको पता है कि उनका इन्वॉल्वमेंट होने से जो भी रिप्रेजेंटेटिव आएगा वो उनकी अच्छे से बेहतरीन तरीके से बात रख पाएगा या फिर जो भी उनकी प्रॉब्लम्स हैं उनका सॉल्यूशन उनको देखने को मिलेगा। ये अवेयरनेस जो है उनमें देखने को मिल रही है, तो इसका ये पॉजिटिव इफेक्ट जो है वो देखने को मिल सकता है।
यहाँ पर जीएसटी रेवेन्यूज़ की बात की गई है कि नवंबर में जो जीएसटी का कलेक्शन जो है उसके बारे में बताया गया है। तो लास्ट ईयर से अगर हम देखें तो 11% तक इंक्रीज़ हुआ है, लेकिन लास्ट मंथ से अगर हम कंपैरिजन करें तो थोड़ा सा डिक्रीज़ देखने को मिला है। देखो मंथली बेसिस पर तो कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन वन ईयर के ट्रांजिशन पीरियड में अगर पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिल रहा है, मतलब या हमारे यहाँ पर एक्सपोर्ट इंपोर्ट जो है वो इंक्रीज़ हो रहा है, मैन्युफैक्चरिंग जो चीज़ें हैं उनको मार्केट जो है उसकी अवेलेबिलिटी ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ रही है, लोगों में जो परचेजिंग पावर है वो इंक्रीज़ हो रही है, तभी जा कर के तो रेवेन्यू जो है वो इंक्रीज हो रहा है ना, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू जो कलेक्ट किया जा रहा है। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एडिटोरियल पेज पर, और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, हम डिस्कस करेंगे, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। राइटर ने बिल्कुल बोल दिया है कि अगर आपने रोड सेफ्टी के ऊपर फोकस किया तो आप इनडायरेक्टली जो है वो एनवायरनमेंट के ऊपर भी फोकस कर लोगे, क्योंकि रोड सेफ्टी अगर रही तो बहुत सारा पोल्यूशन लेवल जो है वो कम हो जाएगा। तो यहाँ पर जो राइटर हैं उन्होंने बोला है, ये जो राइटर हैं वो सेव लाइफ फाउंडेशन के फाउंडर और सीईओ हैं। तो सेव लाइफ फाउंडेशन की बहुत सारे इनिशिएटिव की हम यहाँ पर बात करेंगे कि किस तरीके से वो कोशिश करते हैं और 2008 से इंडिया में रोड्स के ऊपर जो लाइव्स हैं उनको सेव करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन जो है वो कमिटेड रूप से काम कर रहा है। तो यहाँ पर जो राइटर हैं उन्होंने बोला है कि अगर हमारी रोड जो है वो सेफ्टी के साथ में वर्क कर रही हैं तो इसका लॉन्ग टर्म में हमें इफेक्ट देखने को मिलेगा। अगर हमें कोशिश करनी चाहिए कि हमारी जो रोड है वो सेफ रहें, मोर सिक्योर कम्यूट करें, कंफर्टेबल रहें, ईजियर रहें, ओके, तो एनवायरनमेंट पे भी इसका पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिलेगा। मतलब राइटर का ये बोलना है कि अगर हमारी रोड पर एक्सीडेंट कम से कम हो, सेफ्टी हो, जो भी इम्पोर्टेंट प्रोविजन है वो सभी इम्प्लीमेंटेड हो, और जब क्रैश कम से कम होंगे तो एनवायरनमेंट जो है वो भी इससे प्रोटेक्ट होगा। अब कैसे प्रोटेक्ट होगा तो इसके बारे में भी उन्होंने बताया है कि 2021 में इंडिया में 4,03,116 क्रैशेज जो है वो देखने को मिली। ओके, और इन सभी की वजह से जो हमारा एनवायरनमेंट है वो बहुत सारे तरीके से इफेक्ट हुआ। जैसे कि अगर हम बात करें तो इसमें बताया गया है कि बहुत सारे व्हीकल जो हैं उनमें टॉक्सिक मेटल होते हैं, जैसे कि लीड, मरकरी, कैडमियम और यहाँ पर हेक्सावेलेंट क्रोमियम, इन सभी के बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो इन सब की वजह से जो है वो काफ़ी ज़्यादा क्रैश होती है गाड़ी, तो ये सारे जो मेटल है वो बाहर निकल के आते हैं और इसकी वजह से एनवायरनमेंट जो है वो क्या होता है, उसको इफेक्ट देखने को मिलता है। और यहाँ पर बताया गया है कि फ्यूल और फ्लूइड लीक जो है वो भी क्रैश साइट, जब क्रैश होती है गाड़ियाँ तो यहाँ पर आप सभी को पता है कि फ्यूल भी लीकेज होता है और जो फ्लूइड होता है वो भी लीक होता है, जिसकी वजह से भी इफेक्ट देखने को मिलता है।
ओके, दूसरा अगर हम बात करें तो जब सीवियर रोड क्रैशेज होते हैं तो ऑटोमोबाइल मतलब जो आपकी कार है, जो व्हीकल है, वो भी क्रैश हो जाता है। तो बहुत बार हमने देखा होगा कि रोड साइड में, रोड के सा-, साथ वाला जो एरिया होता है, जो एक तरीके से, अ, फुटपाथ के रूप में जिसको यूज किया जाता है, वहाँ पर बहुत सारे व्हीकल की आपने एक, अ, डिकम्पोज जो बॉडी है वो देखी होगी। ओके, तो यहाँ पर ये बताया गया है कि जब क्रैश होता है तो उस टाइम पर एट वंस जो है वो तो इशू होता ही होता है, साथ में साथ में जो आपका ऑ-, ऑटोमोबाइल जो पार्ट है, जो आपकी व्हीकल का जो पार्ट है, वो भी एक वेस्टेज के रूप में जनरेट हो जाता है। ओके, और अभी वैसे 2021 में जो हमारी गवर्नमेंट है उन्होंने अपनी स्क्रैपेज जो पॉलिसी है वो लॉन्च की है, लेकिन अभी उसका जो प्रोसीजर है, बहुत सारे जो स्टेजेज है, स्टेजेज जो है उसमें उसका प्रोसीजर चल रहा है। ओके, तो इसमें क्या है कि हमारे इंडिया में जो इस तरीके के व्हीकल जो है, जब क्रैश होता है तो व्हीकल की इस तरीके की संख्या बढ़ जाती है, उसका एक पोस्ट बेनिफिट जो है वो कुछ देखने को नहीं मिलता है कि उसको किस तरीके से रिन्यू करवाया जाए, इस तरीके का इशू नहीं देखने को मिलता है। तो एनवायरनमेंट तो नुकसान होता ही है, साथ ही साथ में जो वेस्टेज है वो भी काफ़ी ज़्यादा जनरेट होता है। तो ये सारे इशू हैं। हालांकि जो स्क्रैपेज पॉलिसी जब आएगी तो ये सारा जो भी वेस्टेज है इसका रीयूज़ किया जा सकता है, उसके जो भी इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं उनको नेक्स्ट व्हीकल में यूज किया जा सकता है। अब यहाँ पर उन्होंने इशू की बात की है कि इशू क्या है, तो सबसे ज़्यादा उन्होंने फोकस किया है स्पीड के ऊपर। देखो स्पीड की वजह से सबसे ज़्यादा जो है वो क्रैश देखने को मिलता है। 2020 अकेले में अगर हम बात करें तो नि-, अ, 91,239 रोड क्रैश जो है वो फैटेलिटीज वो सिर्फ स्पीडिंग की वजह से देखने को मिली। तो स्पीड के ऊपर हमें फोकस करना है कि स्पीड जो है वो एक रेगुलेट हो और इसके लिए स्ट्रिक्ट रूल्स एंड रेगुलेशन बने, तभी जा कर के ये जो क्रैश है, ये जो इशू है, उनको हम, अ, रोक सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर ये बताया गया है कि स्पीड जो है उसकी वजह से 60%, मतलब जितने भी क्रैश होते हैं उसमें 60% जो है वो इंडिया में लास्ट 5 ईयर का यहाँ पर कंपैरिजन किया गया है, तो 60% जो है वो स्पीड की वजह से देखने को मिल रहे हैं। दूसरा यहाँ पर एक बेसिक बात ये बताई गई है कि गाड़ी की अगर स्पीड ज़्यादा होती है तो उसमें एमिशन जो है वो भी हाई लेवल का देखने को मिलता है, जो भी फ्यूल है उसका कंजप्शन देखने को ज़्यादा मिलता है, साथ ही साथ में जो उसका एमिशन जो है पर्टिकुलेट मैटर का और भी अदर एमिशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। जैसे कि यहाँ पर एक स्टडी कंडक्ट करवाई गई एम्स्टर्डम में, तो वहाँ पर ये बताया गया कि अगर स्पीड जो है वो 100 किलोमीटर पर आवर से 80 किलोमीटर पर आवर के बीच में है तो पर्टिकुलेट मैटर जो है वो 15% तक रिड्यूस देखने को मिल रहा है, मतलब जो एमिशन है वो काफ़ी ज़्यादा कम देखने को मिल रहा है। दूसरा स्टडी जो है वो ये बोलती है कि हाईवे की जो लिमिट है स्पीड की वो किलोमीटर पर आवर होनी चाहिए और इसकी वजह से जो फ्यूल है वो काफ़ी एफिशिएंट तरीके से वर्क करता है। और साथ ही साथ में देखो जब हाईवे पर गाड़ी चल रही है तो अगर ज़्यादा स्पीड में गाड़ी है तो विंड का रेजिस्टेंस जो है वो भी देखने को मिला, मिलेगा, जिसकी वजह से गाड़ी को ज़्यादा प्रेशर लगाना पड़ता है, ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ता है अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए, जिसकी वजह से भी जो फ्यूल एफिशिएंसी है वो काफ़ी कम हो जाती है, साथ ही साथ में एमिशन जो है वो भी बढ़ जाता है। तो कोशिश क्या करनी है कि लिमिट के ऊपर, स्पीड लिमिट जो है उसके ऊपर हमें फोकस करना है, तभी जाकर के इशू जो है वो सॉल्व हो पाएंगे। अब यहाँ पर वेरियस इनिशिएटिव की बात की गई है कि देखो रोड जो है उनके आसपास वाले एरिया में वेजिटेशन जो है वो इम्प्लीमेंट होना चाहिए, क्योंकि टू साइड रोड है, टू वे है, तो वहाँ पर आमने सामने आने वाले जो व्हीकल है बीच में डिवाइडर के रूप में अगर हम जो स्मॉल स्मॉल जो बुसेज है उनको इम्प्लीमेंट किया गया है। जयपुर टू दिल्ली हाईवे अगर आप जाते हो तो वहाँ पर आपने इस तरीके का इम्प्लीमेंटेशन देखा होगा। इससे डिवाइडर का भी रोल प्ले करता है और अगर क्रैश होता है, स्पीड की वजह से इशू होता है, तो उन बुसेज की वजह से एक हर्डल भी क्रिएट होती है और आमने सामने की जो लाइट है वो भी इफेक्ट नहीं करती, जिसकी वजह से भी जो इशू है, जो क्रैशेज है वो काफ़ी कम हो जाते हैं। तो इस तरीके का जो डिवाइडेंट है वो होना चाहिए, वेजिटेशन जो है वो होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर राइटर ये बोलते हैं कि जब रोड को एक्सपेंड किया जाता है इसकी वजह से ये वेजिटेशन जो है इनके ऊपर इफेक्ट देखने को मिलता है। दूसरा यहाँ पर सेव लाइफ फाउंडेशन जो है उन्होंने भी एनवायरनमेंट फ्रेंडली बहुत सारे इनिशिएटिव जो है उनको लॉन्च किया है, तो इन सभी रिकमेंडेशन को मानने की ज़रूरत है। जीरो फैटिलिटी कॉरिडोर जो प्रोग्राम है इस प्रोग्राम इस फाउंडेशन ने लॉन्च किया था मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे के ऊपर 2016 में, जिसकी वजह से डाउन जो रोड क्रैशेज फैटिलिटी जो है वो 52% तक डिक्रीज हुई थी। और 2020 में, 2016 से 2020 में सेम इसी तरीके का प्रोसीजर 2018 में उन्होंने ओल्ड मुंबई पुणे हाईवे पर भी लॉन्च किया, जिसकी वजह से 61% तक जो है वो डिक्रीज देखने को मिला क्रैशेज में। ओके, तो यहाँ पर जो राइटर है उन्होंने फोकस किया है कि हमें स्पीड को लिमिट करना है, जिसकी वजह से एनवायरनमेंट जो है वो भी हमारा प्रोटेक्ट होगा। तो यहाँ पर उन्होंने बताया कि रोड और एनवायरनमेंट जो है वो इनसेपरेबल है, एक दूसरे से आपस में अटैच है। नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है इसमें इलेक्शन कमीशन की बात की गई है कि देखो हमने कल भी डिस्कस किया था कि इलेक्शन कमीशन जो है उनकी अपॉइंटमेंट को लेकर के और उनके रिमूवल को लेकर के, चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है उसके रिमूवल की तो बात की गई है, लेकिन जो इलेक्शन कमिश्नर जो है उनके रिमूवल की बात नहीं की गई है। तो इलेक्शन कमिश्नर का अपॉइंटमेंट और उनका रिमूवल जो है वो एक प्रोसीजर, एक कोलिजियम के थ्रू होना चाहिए, ताकि ये इशू जो है वो देखने को ना मिले और इलेक्शन कमीशन जो है वो एक इंडिपेंडेंट बॉडी के रूप में काम कर सके। ओके, तो ये हमारे जीएस पेपर टू के इंपॉर्टेंट पॉइंट से इंपॉर्टेंट हो जाता है मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, ओके, क्योंकि पॉलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन वहीं पूछे जाते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है टेक्स्ट पेज पर, और यहाँ पर देखो बताया गया है कि देखो भाई ले ऑफ, ले ऑफ मतलब छटनी जो है वो ग्लोबल लेवल पर प्रेजेंट टाइम में इफेक्ट कर रही है। जिससे कि यहाँ पर बोला गया है कि यूएस की जो भी मल्टीनेशनल कंपनीज हैं जैसे कि अमेजॉन, मेटा, इंटेल, ट्विटर, इसके अलावा फाइनेंशियल जो हैं जैसे कि सिटी और मॉर्गन स्टैनले, इन सभी में मैसिव ले ऑफ जो है वो देखने को मिल रहा है। सितंबर और अक्टूबर में सिक्सटी थाउजेंड जो है वो ज़्यादा लोगों की, इससे भी ज़्यादा लोगों की जो है वो ले ऑफ मतलब छटनी की गई है, मतलब जॉब जो है उनकी संख्या कम होती जा रही है। तो इस आर्टिकल में बोला गया है क्या इंडिया में भी इफेक्ट है? बिल्कुल इफेक्ट है। स्पेसिफिक अगर हम बात करें तो जो स्टार्टअप है और इसमें भी मैक्सिमम फोकस किया गया है एडटेक कंपनीज के ऊपर, मतलब जो एजुकेशन कंपनीज जो हैं, जो स्टार्टअप है एजुकेशन सेक्टर में, उनमें जैसे कि वेदांतु, अनअकैडमी, इसमें बहुत ज़्यादा जो है वो ले ऑफ देखने को मिला। और यहाँ पर बताया गया है कि जब पहले इस तरीके का स्लो डाउन देखने को मिला था दो हज़ार आठ के टाइम में, तब भी क्या इंडिया में इस तरीके के इशू थे? तो देखो इशू तो थे, लेकिन मेजर फोकस इंडिया में उस टाइम भी ये किया गया था कि वो वर्कर जिसकी प्रोडक्टिविटी जो है वो एक अच्छे लेवल पर नहीं है, उसी के ऊपर फोकस करते हुए उन्हें जॉब से बाहर निकाला गया था। नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है, देखो दिल्ली हाई कोर्ट जो है उन्होंने रिसेंटली एक अंतरिम ऑर्डर जो है, इंतरिम ऑर्डर जो है वो पास किया है कि कोई भी जो बॉलीवुड स्टार है, जैसे कि अभी अमिताभ बच्चन का नेम, इमेज और वॉइस जो है वो यूज़ कर लिया गया, तो अनफुल, अनलॉफुल जो यूज़ किया जाता है उसको प्रिवेंट यहाँ पर किया गया है दिल्ली हाई कोर्ट के द्वारा। और साथ ही साथ में बोला गया है कि किसी भी राइट के, एक्टर के जो पर्सनैलिटी राइट है उनको एक लार्ज लेवल पर इन्फ्रिंज करता है। तो पर्सनैलिटी राइट क्या होते हैं? Personality rights refer to the right of a person to protect his या फिर her personality under a right to privacy और property. These rights are important to celebrities as their name, photographs or even voices can easily be misused in very advertisement by different companies to boost their sale. Therefore, it is necessary for renowned personalities, celebrities to register their name to save their personality right. मतलब क्या बोला गया है कि बहुत सारी कंपनीज अपने ऐड को चलाने के लिए इस तरीके के सेलिब्रिटीज़ के फ़ोटो को, उनकी वॉइस को, उनकी इमेज को यूज़ कर लेते हैं, जो एक तरीके से इफेक्ट करती है और सेल बूस्ट भी होता है, क्योंकि जो सोसाइटी है वो ये मानती है कि अच्छा ये सेलिब्रिटीज़ भी इस प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे हैं तो बहुत सारे लोग उसको खरीदते हैं। ओके, तो यहाँ पर ये बोला गया है कि जो सेलिब्रिटीज़ है उनको अपने नाम रजिस्टर कराने चाहिए और अगर इस तरीके का इशू देखने को मिलता है तो उनको क्या किया जाएगा, उनका नेम जो है, उनका इमेज जो है, उनकी फोटोग्राफ जो है, उनकी वॉइस जो है, उनको रिमूव किया जा सकेगा।
यहाँ पर बताया गया है कि पब्लिसिटी राइट और पर्सनैलिटी राइट जो है वो क्या डिफरेंट है। तो देखो पर्सनैलिटी राइट जो है are different from the publicity right. Okay, ये दोनों एक दूसरे से डिफरेंट है। पर्सनैलिटी राइट जो है उसमें दो तरीके के राइट होते हैं, फर्स्ट राइट ऑफ पब्लिसिटी और the right to keep one image and likeness from being commercially exploited without permission और कॉन्ट्रैक्चुअल कंपेंसेशन। ओके, मतलब बिना पैसे के ही किसी के जो इमेज है इन सभी को यूज किया जा रहा है, which is similar but not identical to the use of a trademark. मतलब जैसे कि किसी को जीआई टैग मिला हुआ है और फिर उसका नाम यूज़ करके किसी फेक चीज़ को बेच दिया जाए कि ये तो वो है। ओके, तो इस तरीके से किसी पर्सन का नाम यूज़ करके उसकी इमेज को यूज करके किसी प्रोडक्ट को बेचा जा रहा है। And secondly the right to privacy और the right to to not have one's personality represented publicly without permission. दूसरा वो होता है राइट टू प्राइवेसी के अंडर जो आता है, जिसमें बिना परमिशन के ही किसी को पर्सनैलिटी जो है उसको रिप्रेजेंट किया जा रहा है। ओके, तो ये इशू है। इससे पहले भी जो इस तरीके के इशू को सॉल्व करने के लिए 2011 में एक केस हुआ था जिसमें अरुण जेटली जो हमारे मिनिस्टर भी रह चुके हैं, उन्होंने एक केस फाइल किया था कि उसमें उनका जो नेम है, यहाँ पर देखो बताया गया है, हाँ, in the case of Arun Jaitley versus Network Solution Private Limited and others, इसमें जो है वो जेटली ने एक परमानेंट इंजंक्शन जो है, मतलब उन्होंने क्लियर किया था कि उनका जो डोमेन नेम जो है वो यहाँ पर यूज़ किया जा रहा है ट्रांसफ़र करने के लिए, तो इसको हटाया जाए। तो इसके बेसिस पर भी तब भी ये जो है वो ये रिजल्ट दिया गया था। ओके, तो यहाँ पर सेलिब्रिटीज़ के जो राइट्स हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए जो हमारी जुडिशरी है उन्होंने इंटरवीन किया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, तो यहाँ पर जी ट्वेंटी जो प्रेसिडेंसी है इसके बारे में हमने फ्रंट पेज पर ही डिस्कस किया। जी ट्वेंटी जो ग्रुप है इसके बारे में कुछ बेसिक फैक्ट्स को अगर हम डिस्कस करें तो देखो जी ट्वेंटी जो ग्रुप है इसको फॉर्म किया गया था 1999 में, मतलब 1999 में, और नाइनटीन नाइन्टीज़ में जो फाइनेंशियल क्राइसिस देखने को मिले थे उन सभी को एक तरीके से टारगेट करते हुए ये जो जी ट्वेंटी है इसको लाया गया था। और इसका मेन फोकस ये है कि जो मिडिल इनकम कंट्रीज हैं उनमें इन्वॉल्व होते हुए एक ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को सिक्योर किया जा सके। जी ट्वेंटी कंट्रीज जो है वो पूरे वर्ल्ड की 60% पॉपुलेशन को इंक्रीज करते, इंक्लूड करते हैं, 80% ग्लोबल जीडीपी को रिप्रेजेंट करते हैं और 75% ग्लोबल ट्रेड को रिप्रेजेंट करते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ देखिए, हम्म, देखो कल भी हमने डिस्कस किया था कि जीएम मस्टर्ड जो क्रॉप है उसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट में क्वेश्चन किया गया है कि क्या जीएम मस्टर्ड क्रॉप को लाना मार्केट में ज़रूरी है। यहाँ पर जो अपोजिशन पार्टी है उसको प्रशांत भूषण रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो उन्होंने क्वेश्चन किया है कि हमारे इंडिया में 5477 वेराइटीज है मस्टर्ड की अवेलेबल, तो फिर क्या ये जो डी एम एच इलेवन जो हम लाने की कोशिश कर रहे हैं क्या ये ज़रूरी है, क्या इसको रोका नहीं जा सकता? क्योंकि कल हमने क्वेश्चन किया कि जो हमारी विमेन लेबरर्स हैं वो वीडिंग का काम करती हैं और जब वो ये केमिकल रेजिस्टेंट जो है इस तरीके की मस्टर्ड लाई जाएगी तो इसकी वजह से वीडिंग का जो प्रोसीजर है वो केमिकल बेसिस पर होने लग जाएगा और जो वीमेन लेबरर्स हैं उनमें जॉब का जो इशू है वो देखने को मिलेगा। तो फिर जब वहाँ पर जॉब क्रिएशन हो रही है तो फिर क्यों ना उसी प्रोसीजर को फॉलो किया जाए। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने भी क्वेश्चन पूछा है यूनियन गवर्नमेंट से कि क्या ज़रूरी है, क्या अगर हम डी एम एच इलेवन को नहीं लेकर के आए तो क्या हमारा जो भी एग्रीकल्चर सेक्टर है वो क्या इससे बहुत ज़्यादा इफेक्ट होगा। इन सभी क्वेश्चंस का जो है वो आंसर देना चाहिए जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है उनको, ताकि इस तरीके का जो अलाउ किया जा रहा है सोसाइटी में, जो भी जेनेटिकली मॉडिफाइड जो क्रॉप्स लाई जा रही हैं उनका इफेक्ट जो है वो पता चल सके। ऐसा नहीं है कि उनको यूज़ किया, उनको उगाया और फिर उसकी वजह से जो हमारी सोइल है वो भी इफेक्ट हो, हमारी सोसाइटी है वो भी इफेक्ट हो। ओके, तो ये आज का हमारा the Hindu newspaper का डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you.